हेलो एवरीवन, मैं सईदुर रहमान और आप देख रहे हो SR Advice. दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है, कई बार ऐसा होता है कि आप computer ऑन कर रहे हो, ऑन करने के बाद तुरंत आपका computer बंद हो जाता है। करीब वन से टू सेकंड तक अब तक आपका computer ऑन रहता है, उसके बाद इमीडिएटली computer बंद हो जाता है, आपका मॉनिटर में कोई डिस्प्ले नहीं आता। तब जितनी बार आपका पावर बटन ऑन करते हो उतनी बार ही आपका computer ऐसे बंद हो जाता है। तो ऐसे प्रॉब्लम के लिए आप क्या करोगे दोस्तों? ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मेरा वीडियो आज पूरा देखिए। मैं एक एक छोटा छोटा प्रॉब्लम के बारे में बात करूंगा और motherboard के बारे में भी बात करूंगा कि motherboard की किस कंपोनेंट के प्रॉब्लम से, कौन सेक्शन से की प्रॉब्लम से ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो पहले आप आपका डेस्कटॉप का cabinet से अपना motherboard निकालिए। motherboard निकालने के बाद motherboard के पीसीआई और पीसीआईई स्लॉट में अगर कोई ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है उसको निकाल दीजिए। जितने भी आपका एक्सटर्नल कार्ड लगा हुआ है वो सब कार्ड को आप निकाल दीजिए। निकल निकाल देने के बाद आप आपका पावर बटन ऑन कीजिए। यहीं पे आप देख सकते हो ये जो फ्रंट पैनल का पिन है, यहीं से आप अपना पावर ऑन कीजिए। पावर ऑन करने के बाद अगर आपका cpu fan ऐसे घूम के बंद हो जाता है तो प्रॉब्लम आपका motherboard में है। <clears throat> तो motherboard में प्रॉब्लम आइडेंटिफाई होने के बाद आप क्या करोगे दोस्तों? उसके बाद आप ये जो चार पिन वाला कनेक्टर देख रहे हो इसको आप निकाल दीजिए। इसको निकाल देने के बाद आप दूसरी बार फिर आपका पावर बटन ऑन कीजिए। फिर आपका पावर बटन ऑन करने के बाद आपका फैन कंटिन्यू अगर घूमता है, आपका motherboard कंटिन्यू ऑन रहता है, तो मतलब आपका प्रॉब्लम vrm section से हो रहा था। आज तक मैंने जि-, जितने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया है सब भी motherboard में एक ही प्रॉब्लम था, vrm section का प्रॉब्लम। vrm section का शॉर्ट होने के वजह से ये प्रॉब्लम आया। सभी motherboard से एक एक मॉसफेट का प्रॉब्लम था, उस मॉसफेट को निकाल दिया तो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो चलिए आप vrm section को कैसे टारगेट करोगे इसके बारे में आज हम बात करेंगे। ये जो बोर्ड आप देख रहे हो ये इंटेल का 61 का बोर्ड है। मैं एक पुराना बोर्ड आपको दिखाती हूँ।
जैसे ये बोर्ड है, ये बोर्ड में ये जो मॉसफेट आप देख रहे हो, ये जो मॉसफेट आप देख रहे हो, मैक्सिमम टाइम ये मॉसफेट शॉर्ट होने की वजह से आपका ये प्रॉब्लम आता है। तो आप क्या करोगे, vrm सेक्शन में एक एक करके जितने भी मॉसफेट है उस मॉसफेट को आप चेक कीजिए। अगर आपका शॉर्ट नज़र आया तो जिस मॉसफेट का आपका शॉर्ट नज़र आया एक एक करके वो मॉसफेट निकालिए। निकालने के बाद आप दूसरी बार चेक कीजिए। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि vrm सेक्शन में ही कोई भी एक मॉसफेट में शॉर्ट है, जिसकी वजह से आपका ये दिक्कत आ रहा है। तो उस मॉसफेट को आप निकालिए और रिप्लेस कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये जो मॉसफेट आप देख रहे हो, ये मॉसफेट आप सिक्सटी motherboard में, में भी देख सकते हो। तो पहले मैं पावर कनेक्टर ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों vrm सेक्शन को समझने के लिए मेरा एक वीडियो है vrm सेक्शन के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन किया है मैंने, तो उस वीडियो को आप देख सकते हो कि vrm सेक्शन को कहाँ से सप्लाई कैसे जाता है, मॉसफेट कैसे कम करते हैं, आपका vrm चिप कैसे कम करते हैं, कैपेसिटर के थ्रू कैसे सप्लाई Processor में जाता है, उस वीडियो में मैं डिटेल में बताया। तो इस वीडियो में भी मैं कुछ बता देता हूँ। ये आपका चार पिन वाला कनेक्टर, यहीं से सप्लाई आता है इस कॉइल के थ्रू। ये जो आप देख रहे हो ये इनपुट कैपेसिटर है, ये आउटपुट कॉइल है, ये आउटपुट कैपेसिटर है। बीच में कुछ मॉसफेट लगा हुआ है, एक दो तीन, तीन सेट के मॉसफेट लगा हुआ है। तीन सेट में एक एक सपोर्टिंग मॉसफेट और एक एक मेन मेन मॉसफेट लगा हुआ है। तो आप पहले क्या करोगे, इस पोर्ट से चार पिन वाला जो कनेक्टर है एस एम पी एस का, उस कनेक्टर के निकालने के बाद अगर आपका फ़ैन घूमता है तो मतलब आपका vrm सेक्शन का प्रॉब्लम है। और उसके बाद आप एक एक करके ये सब मॉसफेट को आप चेक कीजिए, जितने भी आपका vrm सेक्शन में मॉसफेट है उस मॉसफेट को चेक कीजिए। मैं फिर कहता हूँ कि मैंने जितने भी ये प्रॉब्लम सॉल्व किया सभी प्रॉब्लम में मॉसफेट का ही फॉल्ट था। तो ये गारंटी नहीं है कि मॉसफेट में ही शॉर्ट होगा, आपका कैपेसिटर में भी शॉर्ट हो सकता है, आपका vrm चिप भी ख़राब हो सकता है। अगर आपका vrm चिप शॉर्ट होगा तो भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो दोस्तों पहले मॉसफेट आपका चेक कीजिए, आपका जितना भी कैपेसिटर है वो चेक कीजिए, उसके बाद आपको vrm चिप चेक कीजिए। vrm IC कैसे चेक करोगे? vrm IC check करने के लिए आपको पहले vrm IC को निकालने की ज़रूरत नहीं, आप इसके आसपास जो छोटे छोटे कंपोनेंट लगा हुआ है, जो कैपेसिटर और रजिस्टर लगा हुआ है, उसको आप चेक कीजिए। वो अगर आपका शॉर्ट दिखाता है और vrm चिप हर एक मॉसफेट के साथ जुड़ा होता है तो अगर vrm चिप चिप शॉर्ट होगा तो आपका मॉसफेट भी शॉर्ट दिखाएगा। आप अगर आपका मॉसफेट निकलने के बाद आप देखते हो कि नहीं मॉसफेट मेरा ओके है, लेकिन लगाने के बाद शॉर्ट दिखाता है, और एक मॉसफेट ओके है किंतु बट लगाने के बाद मॉसफेट शॉर्ट दिखाता है। और ये vrm चिप के आसपास जो छोटे छोटे कंपोनेंट लगा हुआ है वो सब कंपोनेंट शॉर्ट दिखा रहा है, तो मतलब आपका vrm चिप खराब है। आपका vrm चिप को रिप्लेस कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा गारंटी के साथ। और एक बात, आपका ये प्रॉब्लम अगर ये कनेक्टर निकलने के बाद भी आपका फ़ैन नहीं घूम रहा है, ऐसी ऐसी एक दो बार घूम के बंद हो जाता है, वन एक से दो सेकंड के बाद बंद हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम भी हो सकता है कि आपका रैम का प्रॉब्लम है। तो आपको आप आ, अच्छा होगा कि रैम को निकालने के बाद आपका motherboard चेक कीजिए। रैम का प्रॉब्लम से भी ये प्रॉब्लम आ सकता है और आपका motherboard का अदर सेक्शन के प्रॉब्लम से भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो मैंने मैक्सिमम टाइम मैंने देखा कि प्रॉब्लम vrm सेक्शन से आता है और vrm सेक्शन से प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं, इसका पहचान यही है कि आपका ये जो चार पिन वाला कनेक्टर है इसको आप निकाल दीजिए। इसको निकलने के बाद अगर आपका फ़ैन बराबर घूम रहा है तो मतलब vrm सेक्शन का प्रॉब्लम है। अगर ये फ़ैन बराबर नहीं घूम रहा है तो आधा सेक्शन का प्रॉब्लम है, आप आधा सेक्शन को चेक चेक कर सकते हो। तो पहले आपको रैम को निकालने के बाद आप अपना बोर्ड चेक चेक करोगे। और एक बात, अगर आपका motherboard निकालने के बाद आपका एस एम कनेक्टर यहाँ यहाँ दोनों जाएगा लगा लगा होने के बाद आप जब आपका motherboard में पावर ऑन करते हो तो फ़ैन आपका घूम कंटिन्यू घूमता है, लेकिन आप पूरा पूरा असेंबल करके जब आप cabinet में रेडी करते हो आपका computer, तब सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो होते हैं। तो आपका अदर्स motherboard के साथ जुड़ा हुआ है जो कंपोनेंट है, उस कंपोनेंट जो डिवाइस है उस डिवाइस को एक एक करके निकल के निकल के आप देख सकते हो। ये भी हो सकता है कि अगर आपका यहाँ पे कोई ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है तो ग्राफिक्स कार्ड ख़राब होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो maximum time vrm section का प्रॉब्लम आ सकता है और रैम का प्रॉब्लम से भी आ सकता है। तो दोस्तों आज इतना ही। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कोई कमेंट करना हो तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ कमेंट कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।